Vimal presents Cyber Vaar, her screen crime scene streaming free on Voot. Download the app now.
नमस्कार, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं The Lallantop Show. Agnipath योजना और उस पर युवाओं की प्रतिक्रिया को लेकर सरकार ने कितनी तैयारी की थी वो हमने बीते दिनों में देख लिया, लेकिन 19 जून को तीनों सेनाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने इतना तो साफ कर ही दिया कि अग्निपथ को लेकर सरकार का रुख क्या है। आज सेना ने पहली भर्ती के लिए नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। आज दिन की बड़ी खबर में हम एक सवाल का जवाब खोजने की कोशिश करेंगे कि अब तक सरकार ने जितने कदम उठाए हैं, क्या उन्होंने युवाओं की चिंता का पूरी तरह निवारण किया। हमारी दो टीम्स फील्ड पर जाकर सेना भर्ती के अभ्यर्थियों और प्रदर्शनकारियों से भी मिली हैं। उनसे युवाओं ने क्या कहा आपको वो भी बताएंगे, लेकिन पहले दिन की सुर्खियों पर गौर कीजिए। पहली सुर्खी, दिल्ली पुलिस ने आज सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में शामिल तीन संदिग्ध शार्प शूटर्स को गिरफ्तार किया है। इन तीनों की गिरफ्तारी स्पेशल सेल के द्वारा गुजरात के मुंद्रा से की गई। गिरफ्तार हुए पहले शूटर का नाम है प्रियव्रत फौजी। हरियाणा का रहने वाला प्रियव्रत फतेहगढ़ पेट्रोल पंप पर सीसीटीवी, अ, कैमरे में कैद हुआ था। बताया जा रहा है कि प्रियव्रत इस पूरे मॉड्यूल का हेड हो सकता है और मर्डर के वक्त गोल्डी बराड़ के सीधे संपर्क में भी था। ऐसा पहली बार नहीं है कि फौजी इस तरह के मामले से जुड़ा हो, इससे पहले भी हत्या के दो मामलों में उसका नाम आ चुका है। दूसरे शूटर का नाम है कशिश कुलदीप। 24 साल का कुलदीप हरियाणा में झज्जर जिले के सजियाना पाना गांव का रहने वाला है। इसे भी पेट्रोल पंप के सीसीटीवी फुटेज में ही देखा गया था। वहीं तीसरे शूटर का नाम केशव कुमार है। 29 साल का केशव पंजाब में भटिंडा जिले के आवा बस्ती का रहने वाला है। गिरफ्तारी के बाद दिल्ली पुलिस की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई, सुनिए।
उस दिन की जो घटना थी उसमें दो मॉड्यूल, अ, इस पे जो घटना को अंजाम देने में वो, अ, एक्टिव थे। दोनों गोल्डी बराड़ से, अ, कनाडा में जो बैठ के इसको इन टच थे, दोनों मॉड्यूल से उन इन टच थे। एक गाड़ी में बोलेरो में जिसको, अ, कशिश चला रहा था, जिसको प्रियव्रत फौजी जो है ये मॉड्यूल को हेड कर रहा था, अंकित सिरसा इनके साथ था और दीपक मुंडी इनके साथ था। ये चार लोग बोलेरो गाड़ी में थे और इस मॉड्यूल को प्रियव्रत फौजी हेड कर रहा था।
गिरफ्तार हुए आरोपियों से दिल्ली पुलिस ने राइफल, पिस्टल और हैंड ग्रेनेड बरा-, बरामद किए हैं। स्पेशल सेल ने घटना में कुल 6 शूटर्स की पहचान की है। आपको बता दें कि 29 मई को पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या कर दी गई थी। हत्या के कुछ घंटों बाद लॉरेंस बिश्नोई गैंग और गोल्डी बराड़ ने हत्या की जिम्मेदारी ली थी। लॉरेंस बिश्नोई फिलहाल दिल्ली की तिहाड़ जेल में बंद है, जबकि गोल्डी बराड़ की लोकेशन कनाडा बताई जाती है। दूसरी सुर्खी National Herald मामले से जुड़ी है। राहुल गांधी एक बार फिर प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी के दफ्तर पहुंचे। आज राहुल गांधी करीब ग्यारह बजकर पांच मिनट पर सीआरपीएफ की सुरक्षा के साथ ईडी ऑफिस पहुंचे और उनके साथ बहन प्रियंका गांधी वाड्रा भी थीं। इससे पहले भी प्रवर्तन निदेशालय की टीम 3 दिन तक करीब 30 घंटे की पूछताछ कर चुकी है राहुल गांधी से।
इधर राहुल गांधी जैसे ही ईडी दफ्तर पहुंचे वैसे ही कांग्रेस कार्यकर्ता सड़क पर उतर गए। दिल्ली के कनॉट प्लेस में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने सड़क पर बैठकर नारेबाजी कर अपना विरोध दर्ज कराया। इसके अलावा मामले पर कांग्रेस की तरफ से अजय माकन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मोदी सरकार को घेरा भी। उनकी बात सुन लीजिए।
तीस घंटों से ज्यादा राहुल जी की पूछताछ करी जा रही है और ईडी और दूसरे जितने भी सरकारी तंत्र हैं उसके माध्यम से अनुचित दबाव कांग्रेस पार्टी के ऊपर डाला जा रहा है ताकि कांग्रेस पार्टी की आवाज को बंद करा जा सके। क्योंकि हमेशा हम लोगों ने मजदूरों की, गरीबों की, किसानों की, युवाओं की आवाज को कभी कांग्रेस ने और हमारे नेता राहुल गांधी ने दबने नहीं दिया। लिहाजा आज ईडी और पुलिस के माध्यम से ये दबाव बनाया जा रहा है कि आप इनकी आवाज क्यों उठा रहे हैं, सरकार के खिलाफ क्यों आप बोल रहे हैं।
भाजपा की तरफ से अजय माकन का जवाब भी दिया गया। ये जिम्मेदारी निभाई पार्टी प्रवक्ता संबित पात्रा ने। उनकी बात भी सुन लीजिए।
हर किसी के लिए कानून बराबर का है और राहुल गांधी जी को जानना चाहिए कि ईडी का फुल फॉर्म एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट होता है, एंटाइटलमेंट डिमांड नहीं होता है। आज ये हिंदुस्तान की जनता जानती है कि देश के धन का मिसयूज नेशनल हेराल्ड स्कैम के माध्यम से किसने किया है, किस परिवार ने किया है और उसमें राहुल गांधी जी का क्या रोल था। स्वाभाविक है, भ्रष्टाचार किया है तो पूछताछ तो होगी ही। इस देश में कोई राजा नहीं है।
शाम होते होते कांग्रेस नेताओं ने विजय चौक से लेकर राष्ट्रपति भवन तक मार्च किया। मार्च खत्म होने के बाद कांग्रेस के सात सदस्यीय दल ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात की। इस दौरान दल ने राष्ट्रपति को दो ज्ञापन सौंपे। पहला अग्निपथ के खिलाफ युवाओं के विरोध प्रदर्शन को लेकर और दूसरा राहुल गांधी के समर्थन के दौरान सांसदों पर की गई कार्रवाई को लेकर। मुलाकात के बाद कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे मीडिया से भी मिले, उनसे बात कही, सुनिए।
गांधी जी के मार्ग पर हमने सत्याग्रह करके हमारे नेता को जो ईडी में एक फॉल्स केस में इन्वॉल्व करके उनको यहाँ पर ले जाया गया और इंट्रोगेशन वो भी रात के 11 तक 12 तक पाँच पाँच घंटे और अब तीन दिन, आज फिर चौथा दिन। लेकिन कांग्रेस पार्टी के सभी लोग उस सत्याग्रह में शामिल थे, लेकिन उनको सताया गया।
बुलेटिन की तैयारी तक करीब सात घंटे से ऊपर तक ईडी राहुल गांधी से पूछताछ कर चुकी थी। वैसे ईडी ने हेराल्ड मामले में राहुल गांधी के साथ उनकी मां सोनिया गांधी को भी समन जारी किया था, लेकिन स्वास्थ्य संबंधी कारणों के चलते अब तक सोनिया गांधी पूछताछ में शामिल नहीं हो पाई हैं। अब सोनिया गांधी को अस्पताल से छुट्टी मिल गई है और संभव है कि जल्द उनसे भी पूछताछ हो। तीसरी सुर्खी का संबंध है जुलाई में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव से। चुनाव में अब ज्यादा समय नहीं बचा है और विपक्ष को अभी तक राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार नहीं मिला है। शरद पवार, फारूक अब्दुल्ला के बाद अब गोपाल कृष्ण गांधी ने भी राष्ट्रपति चुनाव में अपनी उम्मीदवारी से हाथ खींच लिए हैं। गोपाल कृष्ण गांधी ने बयान जारी कर कहा कि सर्वोच्च पद के लिए उनके नाम पर विचार किए जाने के लिए वह विपक्षी दलों के आभारी हैं। उनका कहना है कि विपक्ष का उम्मीदवार कोई ऐसा चेहरा होना चाहिए जिसके नाम पर राष्ट्र में आम सहमति बने।
कई और भी चेहरे होंगे जो उनसे ज़्यादा बेहतर काम कर सकते हैं, ये गांधी का बयान था। 15 जून को ममता बनर्जी की ओर से बुलाई गई विपक्ष के नेताओं की बैठक में शरद पवार के साथ साथ फारूक अब्दुल्ला, गोपाल कृष्ण गांधी और एन के प्रेमचंद्रन के नाम की भी चर्चा हुई थी। पहले तीन नामों के बारे में अभी साफ है कि वो राष्ट्रपति चुनाव में नहीं उतरने वाले। चौथी सुर्खी पश्चिम बंगाल से है, जहां रामपुरहाट हत्याकांड में सीबीआई ने अलग-अलग मामलों में दो चार्जशीट्स दायर कर दी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पहली चार्जशीट टीएमसी नेता बादू शेख की हत्या के मामले से जुड़ी है, तो दूसरी चार्जशीट हत्या के बाद आगजनी को लेकर दायर हुई है। सीबीआई ने बादू शेख की हत्या के मामले में न्यूटन शेख, पलाश खान, मसाज शेख और माली शेख को आरोपी बनाया है, जबकि आगजनी वाले मामले में अनारुल हुसैन समेत कुल 18 लोगों को चार्जशीट में नामित किया गया है। पूरा मामला 21 मार्च की रात का है, इसी साल का, जब बीरभूम जिले के रामपुरहाट में स्थानीय टीएमसी नेता बादू शेख के ऊपर बम फेंककर हत्या कर दी गई थी। हत्या के बाद इलाके के बोगतुई गांव में हिंसा भड़की और गुस्साई भीड़ ने बदले की आग में घरों को जला दिया। घटना में कुल 9 लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। इनमें से बच्चे और 4 महिलाएं भी शामिल थी, बच्चे 2 थे। आगजनी इतनी भयावह थी कि 7 शव तो एक ही घर से बरामद किए गए। घटना के बाद कलकत्ता हाईकोर्ट ने मामले में संज्ञान लेते हुए सीबीआई को जांच के आदेश जारी किए थे। आखिरी सुर्खी पूर्वोत्तर से है, असम से। राज्य में हो रही लगातार बारिश के चलते हालात दिन प्रतिदिन खराब होते जा रहे हैं। असम के 35 में से 33 जिले फिलहाल बाढ़ से प्रभावित हैं। कई जगह पर तो हालात इतने खराब हैं कि लोगों को मजबूरन अपना घर छोड़ रिलीफ कैंप में शरण लेनी पड़ी है। लगभग 42 लाख से ज़्यादा लोग बाढ़ से प्रभावित हैं और अब तक 71 लोगों को बाढ़ और भूस्खलन के चलते जान गंवानी पड़ी है। असम राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की माने तो पिछले 24 घंटों में बाढ़ और भूस्खलन में 9 लोगों की मौत हुई, जबकि 5000 से ज़्यादा गांव बाढ़ की चपेट में आ गए। बारपेटा सबसे अधिक प्रभावित जिला है, जहां 12 लाख से ज़्यादा की जनसंख्या बाढ़ से परेशान है। वहीं नगांव जिले में रेस्क्यू के दौरान 2 पुलिसकर्मी तेज बहाव में बह गए और बाद में उनके शव बरामद किए गए। बाढ़ के हालत से निपटने के लिए आज मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने डिप्टी कमिश्नर और उपमंडल अधिकारियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की। वहीं सेना को भी इलाके में लगातार चौथे दिन राहत बचाव कार्यों में उतारा गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सेना अब तक लगभग साढ़े चार हजार लोगों को रेस्क्यू कर चुकी है। ये थी सुर्खियां, आप चलते हैं दिन की बड़ी खबर पर। अग्निपथ योजना को लेकर युवाओं का गुस्सा कम हुआ या नहीं, इसका उत्तर निबंधात्मक है। लेकिन हिंसक प्रदर्शनों और उपद्रवों में अब थोड़ी कमी आ गई। लगातार हुए उपद्रव और आगजनी के बाद अलग-अलग राज्यों में प्रशासन ने आज के लिए तैयारी करके रखी थी, क्योंकि आज के लिए भारत बंद का कॉल पहले ही दे दिया गया था। उपद्रव का सबसे बड़ा खामियाजा भारतीय रेल को भुगतना पड़ा है। अलग-अलग जोन्स और डिविजन्स में 5 दिनों के दौरान हुए प्रदर्शन के चलते जो नुकसान हुआ है उसका आकलन अभी चल रहा है, लेकिन यह तय है कि कुल रकम 1000 करोड़ के ऊपर ही है। उग्र प्रदर्शन की आशंका के चलते भारतीय रेल ने आज पूरे देश में 500 जोड़ी गाड़ियों को भी रद्द कर दिया था, जिसके चलते यात्री जहां तहां फंसे रहे।
सबसे उग्र प्रदर्शन और आगजनी बिहार में ही देखने को मिली। इसे देखते हुए बिहार सरकार ने आज 20 जिलों में इंटरनेट सेवाओं को बंद रखा। पड़ोसी राज्य झारखंड में भी 20 जून के रोज स्कूल्स को बंद रखा गया। राजधानी दिल्ली और हरियाणा में आज भी छिटपुट प्रदर्शन दर्ज किए गए। राजधानी में कांग्रेस ने जंतर मंतर पर अग्निपथ के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया था। पार्टी ने देश के अलग अलग हिस्सों में प्रदर्शन भी किए। राजधानी में पुलिस ने एक दिन पहले ही बंदोबस्त लगा दिया था और कई रास्तों को डाइवर्ट कर दिया गया था, जिसके चलते ट्रैफिक की रफ्तार सुस्त रही। प्रदर्शन के बाद आते हैं योजना से जुड़े अपडेट्स पर। 19 जून को तीनों सेनाओं की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अग्निपथ को लेकर सवालों के जवाब दिए गए। प्रदर्शनकारियों को यह संदेश दे दिया गया कि हिंसा के रास्ते पर चलने वालों के लिए सेना में कोई जगह नहीं है और यह भी कि योजना अब वापस नहीं होगी। सुनिए,
Coming to roll back of the scheme, no. And why should it be rolled back? It is the only progressive step to make the country young. Why is it being made young? You know, we are tinkering with देश की रक्षा. It, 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 there is no space. एक ही सिर्फ है देश की रक्षा करने के लिए, और देश की रक्षा करने के लिए मैं आपको एग्जांपल देता हूं। पता है कितनी कैजुअलिटीज आती हैं just for health purposes from high altitude areas? आप पढ़िएगा, ओके, तो तब आपको पता चलेगा यंग क्यों जरूरी है, ओके, एंड क्या जरूरत है उसकी। तो ये, अ, रोल बैक करने की तो मेरे तरफ से तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि बिल्कुल रोल बैक नहीं हो।
ये बात सभी जानते हैं कि एक बार भर्ती शुरू हो जाने के बाद कोई प्रदर्शनों में शामिल होने का रिस्क लेगा नहीं, क्योंकि अभ्यर्थी रैलियों और एडमिट कार्ड्स के चक्कर में लग जाएँगे। इसीलिए तीनों सेनाएँ भर्ती को लेकर फुर्ती से काम कर रही हैं। अग्निपथ योजना के तहत भर्तियों के लिए थल सेना ने आज अधिसूचना जारी कर दी। दर्शक जानते ही हैं कि अधिसूचना किसी भी भर्ती के लिए पहला कदम होता है। इसमें वो सारे नियम और कायदे लिखे होते हैं जिनके तहत भर्ती होगी। हम इस अधिसूचना की मोटी-मोटी बातों को यहाँ पे बता रहे हैं। पहला बिंदु, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अनिवार्य होगा। Join Indian army N I C dot in पर जुलाई 2022 से संबंधित army recruitment office A R O द्वारा रजिस्ट्रेशन लिंक जारी कर दिए जाएँगे। अग्निवीर भर्ती में भी कई वर्ग होंगे। सेना की बात कर रहे हैं, थल सेना की। Agniveer technical aviation ammunition examiner, ये एक ही कैटेगरी का नाम है। अगली कैटेगरी है Agniveer clerk store keeper technical. अगली कैटेगरी है अग्निवीर ट्रेड्समैन 10वीं पास। इसके बाद की कैटेगरी है अग्निवीर ट्रेड्समैन 8वीं पास। पंजीकरण के बाद अभ्यर्थियों को अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा वेबसाइट से ही। रैली स्थल पर वो इसे अपने साथ ले जाएँगे। इन सब के लिए तिथियों का ऐलान अलग से होगा। उम्र का निर्धारण 1 अक्टूबर 2022 के हिसाब से होगा। इस साल की भर्ती 17.5 से लेकर के 23 साल के युवाओं के लिए खुली है। वैसे 21 साल अपर लिमिट है, लेकिन इस साल 2 साल की छूट दी गई है। अगला बिंदु, रैली स्थल पर एडमिट कार्ड के साथ 20 पासपोर्ट साइज तस्वीरें ले जानी होंगी। सफेद बैकग्राउंड पर तस्वीर खींची जाए बाल कटे हों और दाढ़ी आपकी बनी होनी चाहिए। बालों के मामलों में सिख अभ्यर्थियों को छूट रहेगी। साथ में पढ़ाई से जुड़े दस्तावेज जैसे मार्कशीट वगैरह भी ले जाइए। साथ में domicile certificate, caste certificate, character certificate, unmarried certificate इत्यादि भी साथ ले जाइएगा। सबसे जरूरी चीज आधार कार्ड अवश्य रूप से ले जाइए, ये रैली स्थल पर चेक होगा। रैली में वही शामिल हो सकेंगे जिन्होंने कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराकें ले ली हों। बोनस मार्क्स के लिए अगर एनसीसी या स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट आप लगाना चाहते हैं तो इन्हें रैली स्थल पर साथ ले जाइएगा, बाद में इन पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। फिजिकल टेस्ट में पास होने के बाद मेडिकल जांच होगी। इसके बाद कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन सीईई होगा। इसके लिए एडमिट कार्ड रैली स्थल पर ही आपको मिल जाएगा। सेवा के दौरान अग्निवीरों को नियमित मेडिकल चेकअप, फिजिकल, लिखित परीक्षाओं और फील्ड टेस्ट से गुजरना होगा। इनमें प्रदर्शन को स्थायी काडर में नियुक्ति के वक्त देखा जाएगा। अग्निवीरों को पेंशन, ग्रेचुटी, भूतपूर्व सैनिकों के लिए दी जाने वाली बीमा पॉलिसी ईसीएचएस, कैंटीन या दूसरी सुविधाएं नहीं मिलेंगी, न ही भूतपूर्व सैनिक ही माना जाएगा। मेडिकल ब्रांच में टेक्निकल काडर को छोड़कर सारे सैनिक अग्निपथ के जरिए ही भर्ती किए जाएंगे थल सेना में। अग्निवीरों को एक साल में 30 दिन की छुट्टी मिलेगी। स्वास्थ्य संबंधी कारणों के चलते छुट्टी डॉक्टरी सलाह पर ही मिल पाएगी। स्थायी काडर में नियुक्ति अग्निवीर का अधिकार नहीं होगा, यह सेना के अधिकार क्षेत्र का विषय होगा। सेना मौका सबको देगी। सेना के जरूरतों के मुताबिक 25% तक अग्निवीरों को स्थायी काडर में जगह दी जाएगी। जो अग्निवीर स्थायी काडर में लिए जाएंगे उन्हें Seva Nidhi का उतना ही हिस्सा मिलेगा जो उनकी तनख्वाह से कटा होगा, साथ में ब्याज। इसे ऐसे समझिए कि जो अग्निवीर सेना से बाहर होंगे उन्हें करीब 11.5 लाख मिलेंगे, करीब करीब। इसमें से आधा पैसा तनख्वाह से कटा होगा और आधा सरकार अपने पास से देगी और फिर इन दोनों पे मिलेगा ब्याज। लेकिन जो अग्निवीर स्थायी काडर में शामिल होंगे उन्हें 5.5 लाख के लगभग ही मिलेंगे, मतलब सरकार वाला हिस्सा नहीं मिलेगा। 4 साल के सेवा काल के बीच में अपनी मर्जी से छोड़ने वाले अग्निवीरों को भी Seva Nidhi का वही हिस्सा मिलेगा जो तनख्वाह से कटा होगा, सरकार वाला हिस्सा नहीं मिलेगा। वैसे छोड़ने का ऑप्शन नहीं है, एक्सेप्शनल केसेस में ही कॉम्पिटेंट अथॉरिटी की रजामंदी से ही आप सेवा छोड़ पाएंगे। अग्निवीरों को महंगाई भत्ता या मिलिट्री सर्विस पे नहीं मिलेंगे, उनकी तनख्वाह एक अलग पैकेज के तरह तहत ही रहेगी जो कि इस नोटिफिकेशन का हिस्सा है। अग्निवीरों को 48 लाख का मुफ्त बीमा मिलेगा, वो army group insurance fund AGIF के तहत मिलने वाले लाभ नहीं ले पाएंगे। सेवारत सैनिकों, भूतपूर्व सैनिकों और वीर नारियों के बेटों को ऊंचाई में 2 सेंटीमीटर, सीने में 1 सेंटीमीटर और वजन में 2 किलो की छूट मिलेगी। यह हम भर्ती का बता रहे हैं आपको। वीर नारियों के दत्तक पुत्रों, जो गोद लिए बच्चे होते हैं, और पुत्र न होने पर दामाद को भी ये छूट मिलेगी, बशर्ते गोद लेने की प्रक्रिया सैनिक के जीते जी पूरी हुई हो।
हमने यहाँ आपको सेना की अधिसूचना की मुख्य बातें बताई हैं। अभ्यर्थियों को हमारी सलाह है कि वो पूरी अधिसूचना अपने से भी पढ़ें। थल सेना की ही तरह वायुसेना और नौसेना भी जल्दी भर्ती अधिसूचना निकालने वाले हैं। अब आते हैं अग्निपथ को लेकर हो रही राजनीति पर। कांग्रेस के प्रदर्शन के बारे में हमने आपको बता दिया, अब प्रधानमंत्री की बात करते हैं। अग्निपथ को लेकर हो रहे विरोध प्रदर्शनों को लेकर आज पहली बार प्रधानमंत्री ने कोई बात रखी। वो कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में थे। यहाँ उन्होंने विकास योजनाओं के उद्घाटन के साथ-साथ एक रैली को भी संबोधित किया। उनकी बात सुनिए।
बीते आठ सालों में देश को इस रास्ते पर तेजी से बढ़ने का रास्ता भी आसान नहीं था, सुविधा का नहीं था। कई फैसले, कई रिफॉर्म तात्कालिक रूप से अप्रिय लग सकते हैं, लेकिन समय के साथ उन रिफॉर्म का लाभ आज देश अनुभव करता है। रिफॉर्म का रास्ता ही हमें नए लक्ष्यों, नए संकल्पों की तरफ ले जाता है।
प्रधानमंत्री ने अग्निपथ का नाम तो नहीं लिया, लेकिन उनके बयान का मतलब अग्निपथ को लेकर हो रहे विरोध के संदर्भ में ही निकाला गया। खबर है कि 21 जून को प्रधानमंत्री तीनों सेनाओं के प्रमुखों के साथ एक बैठक भी कर सकते हैं। प्रधानमंत्री की बात चली है तो आपको कांग्रेस नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध सहाय की एक टिप्पणी की बात भी बता देते हैं, जिस पर विवाद होना तय है।
मुझे तो लगता है कि हिटलर का सारा इतिहास इसने पार कर लिया। हुड्डा साहब बड़े गांव की भाषा में समझा रहे थे। हिटलर ने भी ऐसा ही एक संस्था बनाया था, उसका नाम था खाकी। सेना के बीच में उसने बनाया था। मोदी हिटलर की राह चलेगा तो हिटलर की मौत याद रख लो मोदी।
सुबोध के इस बयान पर भाजपा की प्रतिक्रिया क्या रही, ये भी आप सुन लीजिए।
एक और बयान दिया गया है सुबोधकांत सहाय द्वारा, जो कहते हैं कि प्रधानमंत्री हिटलर की मौत मरेगा। इस देश में कौन हिटलर रहा है और किसने इमरजेंसी लगाई है, ये पूरे देश ने देखा है। परंतु सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये सारी बातें संयोग है या ये सोचा समझा साजिशन प्रयोग है।
सेना से बाहर होने वाले Agniveer क्या करेंगे, इसके लिए सरकार ने ऐलानों की झड़ी लगा दी है। केंद्र की तरफ से गृह मंत्रालय और रक्षा मंत्रालय ने अपने अपने यहाँ होने वाली भर्तियों में अग्निवीरों को वरीयता देने का वादा किया है, कोटा भी अनाउंस किया है। शहरी विकास मंत्रालय और पेट्रोलियम मंत्रालय ने भी अपने यहाँ अग्निवीरों के लिए जगह बनाने का आश्वासन दे दिया है। अनेक राज्यों ने अपने यहाँ पुलिस भर्ती में भी वरीयता की बात कही है। इस बीच भूतपूर्व सैनिकों के लिए पहले से चल रही योजनाओं का क्या हाल है, ये समझना जरूरी है। दर्शक जानते ही हैं कि भूतपूर्व सैनिकों को सरकारी भर्तियों में पहले से वरीयता मिली हुई है। हर भर्ती में तय संख्या में पद आरक्षित होते हैं। क्या इन सुविधाओं का लाभ भूतपूर्व सैनिकों को मिल रहा है? इस सवाल का जवाब खोजती हुई एक रिपोर्ट अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रेस में छपी है। हरिकिशन शर्मा की रिपोर्ट बताती है कि भूतपूर्व सैनिकों के पुनर्वास के नाम पर दिए गए कोटा सिस्टम का हाल क्या है। हरिकिशन ने अपनी रिपोर्ट में directorate general of resettlement DGR के हवाले से 20 जून 2021 तक के आंकड़े दिए हैं। डीजीआर रक्षा मंत्रालय के मातहत काम करता है और सैनिकों के, भूतपूर्व सैनिकों के पुनर्वास का काम देखता है।
रिपोर्ट के अनुसार केंद्र सरकार में ग्रुप सी के 10 फीसदी और ग्रुप डी के 20 फीसदी पद भूतपूर्व सैनिकों के आरक्षित होते हैं, लेकिन ग्रुप सी में उनकी संख्या सिर्फ एक दशमलव दो नौ फीसदी है और ग्रुप डी में उनकी संख्या महज दो दशमलव छह छह फीसदी है। ये आंकड़े केंद्र सरकार के 77 में से 34 विभागों के हैं। सिर्फ एक विभाग है जहां भूतपूर्व सैनिकों का पुनर्वास तय कोटे के लगभग करीब करीब नजर आता है, सरकारी बैंक्स। यही वजह है कि पुनर्वास को लेकर सरकार और कॉरपोरेट अब जो दावे कर रहे हैं उन्हें लेकर लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं। महिंद्रा ग्रुप के आनंद महिंद्रा का उदाहरण हम सबके सामने है, जिन्हें टैग करके पूछा जा रहा है कि अब तक आपने कितने फौजियों को अपने यहाँ नौकरी दे दी। ये था हमारा बड़ी खबर सेगमेंट। अब आपको दिखाते हैं दिन के वीडियो। जी हाँ, अनेक हैं। हमारे चार साथी अभिनव, मोहन, सिद्धांत और पंकज मैदान पर हैं। अग्निपथ को लेकर युवाओं की चिंताओं को डॉक्यूमेंट कर रहे हैं। इनकी फील्ड रिपोर्ट्स को आप The Lallantop के सारे social media handles, account, channels पर देख रहे हैं, हमारी वेबसाइट पर भी देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं। हम यहाँ उसके कुछ अंश आपके साथ बांटेंगे। बीते दिनों भाजपा नेता कैलाश विजयवर्गीय का यह बयान खूब चर्चित हुआ था, उसे सुन लीजिए, फिर आगे की बात बताते हैं।
मुझे अगर इस ऑफिस में, बीजेपी के ऑफिस में सिक्योरिटी रखना है तो मैं Agniveer को प्राथमिकता दूंगा।
इस बयान पर अभिनव ने युवाओं के विचार जाने, आप खुद देखिए और सुनिए।
बीजेपी के नेता कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि भाई हम अपने, अगर मुझे अपने ऑफिस की सिक्योरिटी देना है सिक्योरिटी गार्ड में, तो उनको अग्निवीरों को जरूरी तो नहीं है ना, एक, एक सेकंड रुकिए।
अब इस अरे इसमें यह है ना, वो अपने सारे सारे बंदे हैं जो किसान हैं, वही आर्मी की भर्ती करते हैं, ना कि कोई नौकरशाही, मतलब जो सरकार है जो भी है या नेताशाही, कोई बच्चा नहीं है ना आर्मी का। अगर वो अगर तैयारी करे, उनको भी करे, तो वो उससे कहना कि उनका बच्चा आर्मी की तैयारी करे तो हम उसके लिए फिर नौकर हमारे हम रख लेंगे ना उसके लिए। उससे कहना कि हम उनके, हम उनके बच्चों को नौकर रख लेंगे। जो हमारी कह रहे हैं ना किसान बंधुओं की सारी मेहनत करने करके चार साल पाँच साल मेहनत करते हैं आदमी, अब चार साल बाद वो हमारे नौकर रखेंगे। इतने मतलब वो सरकार ये भी कहना चाह रही है ना, तो इसमें सरकार से हम ये कहना चाहते हैं कि अपने बच्चों को सरकार की आर्मी की भर्ती कराइए, और इसमें हम जो भी कह रहे हैं कि हमारी नौकर रखो वो रखो, हम रख लेंगे उनको नौकर। इसमें हाँ हाँ सिक्योरिटी गार्ड रख रही है ना, हम रख लेंगे ना जो भी बंदा मतलब सरकार से कह रही है।
वो सिक्योरिटी गार्ड,
अग्निपथ को लेकर हो रहे विरोध में कोचिंग संचालकों की भूमिका पर सवाल उठाए गए हैं। कोचिंग संचालकों पर यह आरोप लगाए गए हैं कि उनके कहे पर युवाओं ने आगजनी की है। अभिनव ने कोचिंग संचालक से भी जाना कि प्रदर्शनों को लेकर वो क्या सोचते हैं।
और हमारा आज जो टीओपी का चल रहा है, ओटीपी का, उसमें एक भी बच्चा प्रोटेस्ट नहीं टीओडी का जो चल रहा है उसमें एक भी बच्चा हमारा वो नहीं कर रहा है, प्रोटेस्ट नहीं कर रहा है।
टीओडी। प्रोटेस्ट नहीं कर रहा आपसे मैं जब कैमरे के पीछे बात कर रहा था तो आपने बहुत दिलचस्प बातें बताई, क्यों प्रोटेस्ट नहीं कर रहा था उसको पहले बता दीजिए।
मेन चीज़ है कि हम जिस देश का पूरी देशभक्ति से सम्मान करते हैं, उस देश में आग कैसे लगा सकते हैं हम? उस देश का खा रहे हैं, उस देश में हम नौकरी करके आए हैं और उसी देश को हम जलवाएं, ये हमारे बस की बात नहीं है। इससे ना करना बेहतर है। इसको देशभक्ति नहीं, देश भक्षक कहते हैं इनको। और मैं यही कहूँगा, जितने भी हैं ये सिर्फ गुमराह हैं, थोड़ी सी सरकार की कमियां रही हैं। जो चीज़ें अगर ये पहले से इनको सही समय पे अनाउंस करके सही तय करते तो शायद ऐसा ना होता। जिन बच्चों की भर्तियां अधूरी हैं, जिनके टेस्ट नहीं हुए हैं, किसी का फिजिकल कंप्लीट है, किसी का टेस्ट कंप्लीट है, ज्वाइनिंग नहीं हुई है, अगर ये सारी की सारी इनको ज्वाइनिंग दी जाती तो शायद इतने बड़े उपद्रव आज नहीं होते।
हमारी टीम गाजीपुर के गहमर भी पहुंची। यहाँ हमारी टीम गाजीपुर के गहमर भी पहुंची। इस गांव को फौजियों का गांव कहा जाता है क्योंकि यहां से बहुत बड़ी संख्या में युवा सेना में भर्ती होते हैं और यह परंपरा दशकों से चली आ रही है। युवा इस बात से भी चिंतित मिले यहाँ कि वाकई उनसे अगर इस बात का सबूत मांगा गया कि वो प्रदर्शनों का हिस्सा नहीं थे तो इसके चलते शोषण का शिकार भी हो सकते हैं। सुनिए।
कल जनरल जी के द्वारा जो भी बयान आया था ऐसा, मैं जानता हूँ इसको भ्रष्टाचार का बढ़ावा मिलेगा। एनओसी के नाम पे आपके लोकल थाने के पुलिस युवाओं का दोहन करेंगे, ये हमसे लिखित ले लीजिए। हम नहीं गए हैं गहमर गांव में कोई भी युवा आज तक प्रोटेक्ट नहीं हुआ है इसके खिलाफ, लेकिन जब इनकी ज्वाइनिंग आएगी, इनका वेरिफिकेशन आएगा, लेकिन इनसे बोला जाएगा आपकी फ़ोटो है, आपकी वीडियो है, आपका होमगार्ड, हमारे होमगार्ड के द्वारा आपका नाम नोट है, नंबर नोट है, जबकि पहले ही पुलिस आकर हमारा नाम और नंबर नोट करके चली गई है। तो उसके लिए ये भ्रष्टाचार का बढ़ावा होगा। एनओसी के नाम पे इनका दोहन किया जाएगा, लाख दो लाख रुपए तक की मांग की जाएगी, जो लड़के देने में मजबूर होंगे। ये सीधा सीधा जनरल भी, जो भी जनरल थे अनिल पुरी जी, इनका वाहियात स्टेटमेंट था, हम इसका खारिज करते हैं।
मतलब आप कह रहे हैं कि जब आप प्रोटेस्ट में हिस्सा नहीं लिया और पुलिस वेरिफिकेशन में एनओसी एनओसी है तो वह पुलिस आप थाने से पुलिस से पैसा मांगा जाएगा।
ये था आज का The Lallantop Show. Comment box में लिखकर बताइएगा कैसा लगा। जो युवा प्रदर्शन कर रहे हैं उनसे हमारी अपील है कि शांतिपूर्ण तरीके से अपना ऐतराज़ जताएं, हिंसा न करें। आप अभी भर्ती के लिए अपीयर होने वाले हैं, वहां आपका पुलिस रिकॉर्ड खंगाला जाएगा जो कि क्लीन होना बहुत ज़रूरी है। अगर कोई ऐतराज़ है तो उसे सभ्य भाषा में, सभ्य तरीके से, संसदीय तरीकों से दर्ज कराने की कोशिश कीजिए। आप सबके लिए जो भर्ती खुल रही है उसमें आपकी सफलता की हम कामना करते हैं। देखते रहिए The Lallantop.